कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Rana Education को और करें अपने N C H M C T J E E U G C NET का सपना साकार। Download the app now.
बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इस महीने के एंड तक सभी I H Ms को नए सिलेबस की नोटिफिकेशन चली जाएगी और अगस्त सेवन्थ से जब से आपका फर्स्ट सेमेस्टर क्लासेस शुरू होंगी तब से ये सारे जो न्यू चेंजेस हुए हैं वो गाइज इंप्लीमेंट होने वाले हैं। और इस बार जो B S C H and H A का फर्स्ट सेमेस्टर रहेगा वहां पे योगा की क्लासेस भी गाइस शुरू होने वाली हैं। तो बहुत कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें and hit that bell icon ताकि फ्यूचर में आने वाले बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
ओके, तो जो हमारा थंबनेल था वही पिक्चर मैंने यहाँ पे रखी है ताकि आपको मैं बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूं। मैंने लिखा है N C H M, सबको पता है N C H M क्या है, काउंसिल है जो आपके एग्जाम करवाती है, पूरा आपका सिलेबस वगैरह देखती है, है ना। प्लस J N U, J N U आपको पता है यूनिवर्सिटी है और आपको ये पता होना चाहिए कि अब इग्नू से N C H M का जो कोलैबोरेशन था वो खत्म हो चुका है और इस साल से यानी अगले सेमेस्टर से, मतलब जो भी अगस्त में क्लासेस शुरू होने वाली हैं, तो ये J N U के साथ अब N C H M का कोलैबोरेशन हो चुका है, है ना। तो आपको जो डिग्री मिलने वाली है वो J N U देने वाला है, ओके। और मैंने उसके बाद लिखा है प्लस N E P, तो N E P क्या है सबको पता है, this is national education policy. तो ये तीनों चीजें मिला के, है ना, मैंने आपको समझाने के लिए ये तीनों चीजें मिला के आपका जो इस बार सिलेबस है गाइस वो बिल्कुल नया होने वाला है। और ये सिलेबस सभी सेमेस्टर्स के लिए एक्चुअली चेंज हुआ है, है ना। तो आपका तो फर्स्ट बैच बैठ रहा है जो J N U से एफिलिएट होगा, तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सिलेबस फर्स्ट टाइम इंप्लीमेंट होगा। तो आप लोग जब सेकंड सेमेस्टर में जाएंगे तो आपको वहां अगेन नया सिलेबस मिलेगा, थर्ड फोर्थ में अगेन आपको नया सिलेबस मिलेगा और फिफ्थ और सिक्स्थ सेमेस्टर में आपको अगेन नया सिलेबस मिलेगा। जो पुराने बच्चे हैं, है ना, जो इग्नू से एनरोल थे, उनका सिलेबस वही चलता रहेगा, ओके। तो आज हम सिर्फ बात करने वाले हैं ओनली फर्स्ट सेमेस्टर की, क्योंकि आप फर्स्ट सेमेस्टर में बैठने वाले हैं तो आपके लिए सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर के सिलेबस से मतलब होना चाहिए, है ना। अगस्त से एज पर सोर्सेज गाइस अगस्त से ये आ, लागू होगा, क्योंकि सेवन्थ ऑफ अगस्त से आपकी क्लासेस बैठने वाली हैं, है ना। New syllabus, new syllabus in the sense कुछ नए सब्जेक्ट्स ऐड हुए हैं, ओके, और कुछ पुराने सब्जेक्ट्स को कोलैबोरेट कर दिया गया है, क्लब कर दिया गया है, not collaborate, okay, इन सभी I H M में। और सबसे बड़ी बात कि अब से आपका योगा भी गाइज होने वाला है, योगा भी आपका इस बार फर्स्ट सेमेस्टर से होगा, ओके। तो ये तीन चार बातें थी। N C H M सबको पता है, J N U के साथ हमारा कोलैबोरेशन हुआ है इस सेमेस्टर से, जो फर्स्ट सेम बैठने वाला है you know वो हमारा J N U का बैच होगा एक्चुअल में, और डिग्री उसको J N U देगा और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी इंप्लीमेंट होगी। तो आपका सिलेबस क्या रहने वाला है गाइज, ये रहा आपका सिलेबस। थोड़ा सा आप पिक्चर साफ नहीं है लेकिन मैं आपको बता के समझाऊंगा, है ना, और बहुत सोर्सेज से ये पिक्चर अरेंज की गई है आपके लिए। तो गाइज सबसे पहले आपके इसमें सेवन सब्जेक्ट्स होने वाले हैं, है ना। तो सेवन कौन से रहेंगे आपके, तीन तो आपके रहने वाले हैं मेजर, जिनको हम बोलेंगे कोर मेजर, यहाँ पे लिखा हुआ है कोर मेजर सब्जेक्ट। वो क्या होंगे, पहला होगा फूड प्रोडक्शन, सेकंड होगा फूड एंड बेवरेज, और थर्ड होगा आपका foundation course in room division. Okay, तो गाइस आपके पहले चार कोर्स हुआ करते थे, production, service, front office and housekeeping. लेकिन अब जो आपकी क्लासेस शुरू होने वाली हैं उसमें आपके तीन मेन सब्जेक्ट होंगे। दो तो एज it is हैं, food production and F and B service, और जो फ्रंट ऑफिस एंड हाउसकीपिंग उनको क्लब कर दिया गया है, उसको बोलेंगे रूम डिवीजन। ओके, उनके प्रैक्टिकल अलग अलग हो, होंगे यहाँ पे, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है टू प्लस टू। तो अभी के लिए आप इतना समझ लो कि आपके तीन मेजर सब्जेक्ट होंगे, production, service and room division. Room division में आपको दो पार्ट होंगे, front office and housekeeping. उसके बाद गाइस आपका माइनर रहने वाला है, और माइनर में आपका सब्जेक्ट होंगे कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री में ये दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो from the very first semester आपको ये चीजें पढ़ाई जाने वाली हैं। ये आपका माइनर रहेगा। ओके, एक आपका सब्जेक्ट रहेगा एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स, उसको बोलेंगे ability enhancement course. Ability means आप इस, इस इंडस्ट्री में काम करने के एबल होने चाहिए, योग्य होने चाहिए। तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है आपकी कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन पहले भी था, लेकिन यहाँ पे जो मेन फोकस है वो है स्पोकन पे, है ना। आपकी जो स्पीकिंग, इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स हैं उनको यहाँ पे पॉलिश किया जाने वाला है। ओके, आपका सब्जेक्ट रहेगा कम्युनिकेटिव इंग्लिश, स्पेशली यहाँ पे मेंशन किया है कम्युनिकेटिव इंग्लिश। ओके, एक आपका रहेगा स्किल बेस्ड, you know, तो यहाँ पे होने वाला है आपका एनवायरमेंट एनवायरमेंटल साइंस। ओके, और एक आपका रहेगा वैल्यू बेस्ड सब्जेक्ट क्रेडिट, और उसको वो होगा आपका योगा। ओके गाइस, तो ये आपके, मैं फिर से बोल देता हूं, आपके फर्स्ट सेमेस्टर में पहले भी सेवन सब्जेक्ट हुआ करते थे, अभी भी सेवन सब्जेक्ट हैं। चेंज क्या है, पहले आपका होता था होटल इंजीनियरिंग, वो हटा दिया है। ओके, पहले आपका होता था न्यूट्रिशन, उसके जगह आपका एनवायरमेंटल साइंस आ गया, है ना। और एक आपका होता था एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर। ओके, अभी के लिए आप इतना जान लो कि ये जो मैं आपको बता रहा हूं इसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस होने वाला है। तीन major, production, service and room division. Room division में दो पार्ट, हाउसकीपिंग, फ्रंट ऑफिस। एक माइनर जो कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स। एक एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स जिसका नाम है communicative English means spoken English. एक आपका स्किल बेस्ड रहेगा मींस एनवायरमेंटल साइंस, और एक आपका योगा गाइस रहेगा। ऑलराइट, तो गाइस ये हमारा आज का वीडियो था। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। If you like this video, इसको शेयर करें, ओके, क्योंकि ये सभी उन बच्चों के लिए जो इस साल से अपनी डिग्री शुरू करने वाले हैं, उन सब के लिए गाइस ये बिल्कुल नई चीज है, है ना। आने वाले टाइम में हम सेकंड सेमेस्टर का सिलेबस और आगे भी उनको डिस्कस करने वाले हैं, और इन सब के नोट्स भी आपको मेरी ऐप पे मिलने वाले हैं। ओके, इन सभी सब्जेक्ट्स के नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट आपको Rana Education ऐप पे अपलोड कर दिए जाएंगे with due course of time. Okay, so I hope you like this video. Thank you for watching and मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.